आपने सुना होगा कि समय समय पर बड़े बड़े फिल्मी कलाकार नई नई गाड़ियाँ और महँगी गाड़ियाँ लेकर आते हैं। हर किसी को यही लगता है कि फिल्मी कलाकार हैं तो करोड़पति हैं तो अपने शौक के लिए महँगी और नई गाड़ियाँ खरीदते हैं, लेकिन ये सच नहीं है। दरअसल फिल्मी कलाकार नई नई गाड़ियाँ टैक्स चोरी करने के लिए खरीदते हैं। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को एक टिप मिली जिसके आधार पर एक साउथ के कलाकार ने एक गाड़ी की पेमेंट करने के लिए दो नंबर की काली कमाई का प्रयोग किया था। गाड़ी खरीदने के लिए कैश में पेमेंट दी और कुछ समय के बाद उस गाड़ी को बेचकर अपने अकाउंट में पैसा ले लिया, यानी दो नंबर की कमाई को एक नंबर की कमाई में कन्वर्ट कर दिया। आईटी डिपार्टमेंट ने ऐसे बहुत सारे मामलों की जाँच शुरू कर दी है जिसमें फिल्मी कलाकार गाड़ियाँ खरीदते हैं, फिर बेच देते हैं। अब उनका पता लगाया जा रहा है कि किन लोगों ने गाड़ियों की पेमेंट जो है वो कैश में की थी और कितने लोगों ने अपनी गाड़ी को बेचकर अपना पैसा अकाउंट में लिया था। ये फिल्मी भांड हर काले धंधे में शामिल होते हैं, लेकिन फिर भी आम लोगों की आँखें नहीं खुलती है। इन क्रिमिनल्स को भगवान की तरह पूजने लग जाते हैं।